श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे कन्या राशि के बारे में। 10 जून से 30 जून तक 2024 कन्या राशि की भविष्यवाणी। यह वीडियो सिर्फ छात्रों के लिए है। जो छात्र यानी कि जो भाई बहन पढ़ाई कर रहे हैं या सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ वीडियो पूरी देखें, आपको 100% लाभ मिलेगा। बहुत से भाई बहन कहते हैं कि मेहनत करनी चाहिए, मेहनत करने से सरकारी नौकरी प्राप्त होती है, यानी कि हमको सफलता की प्राप्ति होती है। यह बात बिल्कुल सही है, परंतु अगर आपका भाग्य कमज़ोर है, अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह कमज़ोर है, तो आप कितनी भी मेहनत कर लो आपको सफलता नहीं मिलेगी। यहाँ मैं गारंटी दे रहा हूँ। बहुत से ऐसे भाई बहन हैं जिनको 5 साल 10 साल हो गए मेहनत करते करते, परंतु अभी भी उनको सफलता नहीं मिली है। तो आपने यहाँ वीडियो पूरी देखना है और आपने विशेष उपाय ज़रूर करना है। इस वीडियो से आपको जानकारी प्राप्त हो जाएगी कि सरकारी नौकरी के लिए क्या-क्या उपाय करना चाहिए और कैसे सरकारी नौकरी प्राप्त होती है। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें और लाभ उठाइए। सर्वप्रथम बात करते हैं जो भाई बहन अगर आप हाई स्कूल में हो या आप इंटर में हो या आप बीए में पढ़ते हो या एमए में पढ़ते हो या बीएससी एमएससी कर रहे हो या बीएड कर रहे हो या आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो, तो यहाँ वीडियो पूरी देखें और विशेष लाभ उठाइए। तो सर्वप्रथम बात करते हैं कन्या राशि के स्वामी बुध ग्रह है। जो आपकी राशि है, राशि स्वामी कौन है? बुध ग्रह। तो बुध ग्रह आप पे बहुत ज़्यादा प्रभाव देते हैं क्योंकि आपके राशि स्वामी हैं। तो बुध ग्रह हर मनुष्य को लाभ देते हैं, जैसे कि ज्ञान हो गया, बुद्धि होगी, चतुर चालाक बनाते हैं मनुष्य को, नौकरी दिलाते हैं, व्यापार में लाभ दिलाते हैं। तो जो मनुष्य ज्ञानी होगा, चतुर चालाक होगा, बुद्धिमान होगा, तो नौकरी भी लगेगी और व्यापार में भी लाभ होगा। तो आपने हमेशा ध्यान देना है, जो आपके राशि स्वामी है बुध ग्रह, तो आपने हमेशा बुध ग्रह का उपाय करना है। अगर आप उपाय करते हो अपने जीवन में, अपनी जन्म कुंडली में बुध ग्रह को मजबूत बनाते हो, तो आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। आप ज्ञानी बनोगे, महाज्ञानी बनोगे, बुद्धिमान बनोगे, चतुर चालाक बनोगे। तो नौकरी के लिए आदमी को बुद्धिमान होना चाहिए, व्यापार के लिए भी मनुष्य को बुद्धिमान होना चाहिए, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छा लाभ देंगे बुध ग्रह। अब आपने बिल्कुल ध्यान देना है, जो आपके राशि स्वामी है बुध ग्रह, तो आपको जानकारी प्राप्त होनी चाहिए जो आपके राशि स्वामी बुध ग्रह कौन से राशि में बैठे हैं, किस ग्रह के साथ बैठे हैं और आपको जून के महीने में क्या-क्या लाभ प्रदान करेंगे। हर मनुष्य चाहता है कि हमें लाभ प्राप्त हो। तो बुध ग्रह कहाँ बैठे हैं? वृषभ राशि में बैठे हैं, यानी कि शुक्र के घर में बैठे हैं।
भाग्य स्थान में, तो भाग्य स्थान में बुध का बैठना यानी कि बहुत उत्तम, आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा बुध ग्रह से। वहीं बात करेंगे बुध ग्रह के साथ बैठे हैं तीन ग्रह और, जैसे कि सूर्य ग्रह बैठे हैं, शुक्र ग्रह बैठे हैं और बृहस्पति ग्रह बैठे हैं, तो आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। वहीं बात करेंगे पंद्रह जून से बुध ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे, कहाँ बैठेंगे? अपने ही घर में मिथुन राशि में। तो अपने घर में बैठे हैं तो आपको अच्छा लाभ प्रदान करेंगे। जैसे आप अपने घर में होते हो तो आपको सारी वस्तु उपलब्ध होती है, वैसे ही बुध ग्रह आपको अच्छा लाभ देंगे। कर्म भाव में बुध ग्रह का बैठना बहुत अच्छा माना जाता है। अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो या व्यापार के लिए तैयारी कर रहे हो या पढ़ाई क्षेत्र के लिए आप पढ़ते हो, तैयारी कर रहे हो, तो आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। वहीं बात करेंगे सूर्य ग्रह कर्म भाव में बैठेंगे तो आपको अच्छा लाभ देंगे, शुक्र ग्रह आपको अच्छा लाभ देंगे, वाहन की प्राप्ति कराएंगे आपको। देवगुरु बृहस्पति भाग्य स्थान में बैठे हैं तो आपका भाग्य मजबूत करेंगे। अगर आप सरकारी नौकरी का कोई फार्म भर रहे हो तो आपको अच्छा लाभ प्राप्त हो सकता है इस समय। तो आपने विशेष ध्यान देना है, आपको मैं आगे उपाय बताऊंगा। मंगल ग्रह कमजोर है, अष्टम भाव में बैठे हैं, हालांकि मेष राशि अपने घर में बैठे हैं, परंतु मंगल ग्रह थोड़ा से कमजोर है। आपने मंगल ग्रह का भी उपाय करना है। अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो तो आपको थोड़ा सा कष्ट परेशानी आ सकती है मंगल ग्रह से, तो आपको मैं आप उपाय बताऊंगा। शनिदेव आपको लाभ देंगे, शत्रु से आपकी रक्षा करेंगे शनि महाराज जी। कोई अगर मित्र आपके लिए गलत सोच रहा है, आपको हराना चाहता है, तो शनि महाराज जी आपकी रक्षा करेंगे। वहीं बात करेंगे पढ़ाई क्षेत्र में थोड़ा सा मन चंचल हो सकता है, क्योंकि लगन में आपके राजस्वामी में जो आपके राजस्वामी बुध ग्रह, तो बुध ग्रह में कौन बैठे हैं? केतु बैठे हैं और राहु की सप्तम दृष्टि पड़े लगन में, तो जिस कारण आपका मन इस समय चंचल हो रखा है बहुत ज़्यादा। जो कन्या राशि वाले हैं, स्टूडेंट है गए, तो उनका थोड़ा सा मन इस समय चंचल हो रखा है, तो केतु ग्रह के कारण हो रखा है, तो थोड़ा सा आपने उपाय करना है, ठीक है। यहाँ मैंने लिखा है माता पिताजी का आपने सेवा करना है, आज सम्मान करना है, आशीर्वाद प्राप्त करना है, इससे आपका भाग्य मजबूत होगा, आपकी जन्म कुंडली में सारे ग्रह मजबूत होंगे, आपको अच्छा लाभ प्रदान करेंगे। आपने बड़े बुजुर्गों की सेवा करना है, आशीर्वाद प्राप्त करना, आशीर्वाद से हर मनोकामनाएं पूरी होती है, इसलिए आपने बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करना है, इससे आपका भाग्य मजबूत होगा, आपकी मनोकामनाएं पूरी होगी, आपकी सरकारी नौकरी के प्रबल योग बनेंगे।
आपने सत्य बोलना है। सत्य बोलने से ग्रह मजबूत होते हैं। जो शुभ ग्रह है आपको अच्छा लाभ देंगे, जो पाप ग्रह भी है वो भी अच्छा लाभ प्रदान करेंगे। अब वर्तमान में जो आपकी जन्म कुंडली में जो महादशा अंतर्दशा चल रही है वो भी शुभ लाभ देंगे आपको। आपने अच्छे कर्म करने, अच्छे कर्म करने से शनि महाराज जी आपको अच्छा लाभ देंगे, आपकी रक्षा करेंगे, आपकी सुरक्षा करेंगे, आपकी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। परंतु विश्वास है तभी आपको लाभ मिलेगा। तो आज से कहीं, आज से एक या डेढ़ महीने पहले मैं कहीं गया था, बुजुर्ग लोग थे, तो उन्होंने बताया कि एक लगभग पचास साठ साल पहले कोई गांव में रहते थे, ठीक है। तो क्या थे कि वो डॉक्टर मान सकते हो उनको आप, तो उनके पास कोई दवाई नहीं थी। वो क्या करते थे, उनका लोगों का विश्वास था उन पे, तो वो कुछ भी जैसे अपने हाथों से कोई भी पत्ता, किसी पेड़ का भी पत्ता तोड़ कर दे देते थे, ऐसे मीन के बोलते थे कि ये बुखार की दवाई खा लो, ये जुकाम की दवाई खा लो, पर लोग सही हो जाते थे। क्यों? क्योंकि विश्वास था, लोग उनका आज सम्मान करते थे, विश्वास था। तो एक समय ऐसा भी आया कि कोई बहुत बीमार थे, यानी कि बुखार जुकाम था बच्चे को, वो उनके पास गए तो खेतों में काम कर रहे थे, हल चला रहे थे, तो वहीं पे आया, बोला मैं घर जाके दूंगा दवाई। बोला कोई बात नहीं, हम, हमें आप पे विश्वास है, आप ऐसी दे दीजिए। तो उनके हाथों में मिट्टी लगी थी और साथ में उन्होंने जब ज़बरदस्त करे, बोला कोई नहीं आप दे दो, तो हाथों में मिट्टी थी, उन्होंने ऐसे पत्ता तोड़ा एक ऐसे मीना हाथों से और दो गोली बना के दे दी, बोला जाके खिला देना। और घर गए, बच्चे को खिलाया, बच्चा स्वस्थ हो गया एक गोली खाकर। तो क्यों हुआ स्वस्थ? कि विश्वास था उस समय। जब विश्वास है तभी सब कुछ है, विश्वास नहीं है तो कुछ नहीं है, विश्वास नहीं है तो प्रकृति नहीं है, विश्वास नहीं है तो कुछ नहीं है। इसलिए आपने विश्वास करना है और उपाय करना है। यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।